घुटनों का कैसा भी दर्द हो, आज मैं वो पुराने ज़माने की रेसिपी लेकर के आई हूँ, रेमेडी लेकर के आई हूँ, जो हमारे बड़े बुज़ुर्ग अक्सर इस रेमेडी को बनाया करते थे। आज हम इस रेमेडी को भूल चुके हैं, जब आप इसे बना करके पिएँगे, एक बार में ही आपको रिज़ल्ट मिलने वाला है। जी हाँ, नमस्ते दोस्तों, MEENU GUPTA KITCHEN में आप सभी का खूब खूब स्वागत है। ये जो रेमेडी है, हमारे बड़े बुज़ुर्ग, नाना नानी, दादा दादी अक्सर ये अपनाया करते थे। हमारे जो वैद्य घर के हुआ करते थे वो भी ये रेमेडी को बताया करते थे। तो इसे बनाने के लिए ना हमें कोई भी मिट्टी का बर्तन चाहिए, जैसे दिए वगैरह दिवाली के बाद आते हैं तो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे ही सर्दियां शुरू होती है, घुटनों का दर्द होने लग जाता है, कमर का दर्द होने लग जाता है, शरीर में कहीं पर भी दर्द हो या फिर कमजोरी महसूस हो रही हो ना, तो ये मिट्टी का बर्तन का प्रयोग कर लेना। आप तुरंत कमेंट करने पे मजबूर हो जाएँगे और ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास शेयर करने के लिए फोन उठाएँगे, ये मेरी गारंटी है। मिट्टी का कोई भी बर्तन हो, आपके पास बड़ा दिया हो या फिर कोई बर्तन हो, कटोरा हो, मेरे पास ये जो घड़े पे ढकने वाला होता है मटके पर, ये है, इससे मैं आपको रेमेडी बता रही हूँ। इसको हम गर्म कर लेंगे। जब गर्म करेंगे तो इसका रंग थोड़ा सा चेंज हो जाएगा और ये पीछे से इस तरह से काला हो जाएगा, आगे से भी हल्का सा इसका कलर चेंज होने लगे तो समझ लीजिएगा ये गर्म हो गया है। बीच से अच्छे से गर्म हो जाना चाहिए। ये गर्म हो गया है और हम इसे एक बर्तन में रख लेंगे, कोई बड़े बर्तन में। अब इसमें हम चौथाई चम्मच अजवाइन का डालेंगे और चौथाई चम्मच से थोड़ा कम हम इसमें डालेंगे हल्दी का पाउडर, जो हमारे घर में रसोई में अक्सर मिल जाती है, और इसे हम भूनेंगे। देखिए, जो मिट्टी का बर्तन होता है ना, ये पृथ्वी तत्व होता है, यानी कि मिट्टी जो होती है वो हमारे पेट में अगर चली जाती है तो कैल्शियम की कमी जो होती है उसे पूरी कर देती है। जब हम मिट्टी के बर्तन में खाना खाते हैं तो कैल्शियम की पूर्ति हो जाती है, तो इसीलिए वो मिट्टी के बर्तन में इस तरह की रेमेडी बनाया करते थे। अब इसमें हम डाल देंगे दूध, तो सोने पे सुहागा वाला काम हो जाएगा। एक तो मिट्टी के बर्तन में हम खा रहे हैं, दूसरा दूध में भी कैल्शियम है। अब इसको जब हम इस गरम गरम कुल्हड़ के ऊपर, कोई कुल्हड़ हो तो भी उसमें बना सकते हैं, इसमें हम डालेंगे तो ये क्या होगा, एकदम अपने आप ही दूध उबलने लगेगा इसमें और ये अपने आप ही पक जाएगा। इसमें अजवाइन, पकी हुई हल्दी, इसका जो पावर है रेमेडी की वो इसमें आ जाएगी और जबरदस्त दूध का स्वाद होने के साथ साथ ये एक ऐसी दवा बन जाएगी जो शायद ही आपने कहीं देखी होगी या सुनी होगी। स्मोकी फ्लेवर तो इतना बढ़िया जो आप देख करके हैरान रह जाएँगे। जो गाँव में ना काटते हैं दूध को, है ना, जब हारा में रख के दूध मिट्टी के बर्तन में रखते हैं, वैसा तो इसमें टेस्ट आ जाएगा। और जो इसका तत्व हमें मिलना था, जिसकी वजह से कैल्शियम की वजह से हमारे शरीर के अंगों में दर्द हो रहा था, वो भी दूर हो जाएगा। इसको थोड़ी देर मिट्टी के बर्तन को इसमें रखे रहने दे, क्योंकि ये बहुत गर्म है ना, इसी गर्म में ये पकेगा थोड़ी देर अपनी आप। जो भी मिट्टी का बर्तन है उसे पहले धो लीजिएगा अच्छे से पानी से। ऐसे ना हो कि तेल वाला दीपक आप ले लें, तेल वाला नहीं लेना है आपको, साफ सुथरा जो मिट्टी का आता है वैसे ही आपको लेना है। अब इसे तुरंत ही आपको छान लेना है, क्योंकि जो अजवाइन है ना उसे हम छान करके यूज में लें।
ये देखें, ये जो रेमेडी बनी है, आपको फीका दूध अच्छा नहीं लगता है, क्या करें, हल्की सी मिठास डाल सकते हैं। बूरा है, चीनी है या फिर धागे वाली मिश्री है, जो आपको पसंद, थोड़ा सा चौथाई चम्मच आप मिला लीजिए अगर नहीं आपको पसंद तो, वरना आप ऐसे ही इसे ले लेंगे तो आप देखेंगे आपको छः से सात दिन में चाहे कैसा ही घुटने का दर्द हो, उसमें आपको रिलीफ नजर आएगा। दूध हर कोई पीता है, रात के टाइम पे जब आप सोने जा रहे हैं तब आप इसे पी लीजिए। उसके बाद ना ठंडा पानी नहीं पीना है, क्योंकि इसकी तासीर गर्म हो जाती है और कैल्शियम से ये भरपूर हो जाता है। एक तो गहरी नींद आएगी, दूसरी जोड़ों के दर्द के साथ साथ अगर बॉडी आपकी थकी थकी रहती है, आलस भरी हुई रहती है, या कोई काम करने का दिल नहीं कर रहा है, कमजोरी सी महसूस आ रही है, कभी पता लग रहा है कि बीपी लो है या कुछ है, समझ नहीं आ रहा है, तो एक बार मेरे कहने पर ये दूध बना करके ज़रूर पीजिएगा और आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कितना फ़ायदा हुआ। जब आप कमेंट करके बताते हैं ना, मेरे साथ साथ औरों को भी पता लगता है कि ये रेमेडी आपको फ़ायदा दी है, तो और लोग भी इसे अपनाते हैं। तो इसे ज़रूर आप अपनों के साथ ज़्यादा ज़्यादा शेयर कीजिएगा, एक लाइक they करके ज़रूर जाइएगा ताकि मुझे पता लग सके कि मेरी फैमिली को मेरी वीडियो पसंद आ रही है। मिलती हूँ फिर से एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ।